दोस्तो अगर मैं आप से कहूँ कि दीजे वाले बाबू मेरा गाना बजा दो यह यह लड़की पागल है पागल है पागल है जैसे सुपर हिट सौंग सुनने के बाद आपके जहन में किस फेमस सिंगर का नाम आता है तो शायद आप सब सिंगिंग के इस बाशा कहे जाने वाल फेमस सिंगर बाशा का नाम लेने से पहले एक सेकेंड का भी वक्त नहीं लेंगे और ऐसा इसलिए है क्योंकि सिंगर बाशा ने अपने शुरुआती चरण से ही अपने हर एक सुपर हिट सौंग से दशकों का भरपूर मन औरंजन किया है जिनके गाने जब भी परदे पर प और कैसी दिखती हैं अगर आप भी सिंगर बाशा की बाइप के बारे में चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंदग बने रहे और साथी फिल्ब इंडस्ट्री के सूपर आर्टिस्ट के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें फिलिम इंडस्ट्री की फेमस सिंगर बाशा का रियल नेम आदितिय पतीक सिंग सिशो दिया है जिने दर्शक प्यास से बाशा कहकर पुकारते हैं इनका जन्म 19 नवंबर 1985 को राजधाने दिल्ले में हुआ था और यहीं से इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई कम्पलीट की थ वहीं अगर बात कर इस 22 सिंगर के एक्टिंग करियर की तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआ सन 2006 में माफिया मुंडिर बैंड को जोइन करके की थी जिसमें इन्होंने यो यो हनी सिंग और रफ्तार के साथ काम किया था और इसके अगले ही साल इन्होंने सॉंग सोडा व और बाशा का करियर ही पलट गया था जिसके बाद इन्होंने साल 2012 में बॉन्श्टार नाम का एक पहला एल्बम किया और आज ये कई एल्बम्स के लिए काम करते हैं जिन्होंने खांदानी, सफाखाना, स्ट्रीट, डांसर, थ्रीडी और गुड न्यूज जैसी कई फिल्मों में म्यूजिक कंपोजर के साथ साथ सिंगर और रैपर का भी काम संभाला और इसी के चलते आज ये दश्कों के सबसे चहीते सिंगर कहे जाते हैं लेकिन अगर बात कर इस मल्टी टैलेंटी सिंगर की प्रसनल लाइफ की तो इन्होंने साल 2012 में जैसमीन के साथ अपना घर बसाया था और इस शादी से आज ये क्यूट कपल एक प्यारी सी बेटी के दमपती बन चुके हैं जिनका नाम ग्रैस मसी सिंग रखा गया है आपको बता दें कि जैसमीन एक हाउस वाईप है जो घर पर रहकर अपने परिवार का पुरा खयाल रखती है लेकिन बात की जाएंट की लव लाइफ की तो बाशा और जैसमीन शादी से पहले ही एक दूसरे को चानते थे दोनों की ये शादी एक लव मैरिश थी जिनकी पहली मुलाकात एक कोमन फ्रेंड के जरिये बड़्य पार्टी में हुई थी और तभी से ही इन दोनों के प्यार की दास्ता शुरू हुई जिनका ये प्यारा शादी के आठ साल बाद भी बखू भी बरकरार है तो दोस्तों आपको सिंगर बाद शारूं की पत्नी जैस्मीन की जोड़ी कैसी लगी आप हमें अपनी राया कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताए और साती फिल्म इंडस्टी से जुड़ी ऐसी और मसालेदार खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले